हाय गाइस, मैं हूं तुषाबा और आप देख रहे हैं फन टू कंटेंट। ये साल बॉलीवुड की फिल्मों के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहा, चाहे वो कोई छोटे बजट की फिल्म हो या फिर कोई बड़े बजट की ही क्यों ना हो। काफी मूवीज ने इस साल बॉलीवुड में कमर्शियली बहुत ही ज्यादा अच्छा किया है और आजकल तो मूवीज की ओर लोगों की सोच भी काफी बदल चुकी है। अब वो जमाना बदल चुका है जहाँ पर लोगों को आइटम सॉन्ग्स और बॉलीवुड के बड़े कलाकारों से बड़े और दमदार डायलॉग सुनने से ही सौ करोड़ का बजट क्रॉस होता था। आजकल की जनरेशन को ये सब चीजों से ज्यादा पिक्चरों में कहानी और कंटेंट ज्यादा मायने रखता है। जैसे जैसे जनरेशन बदल रही है और आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे लोगों की सोच भी ज्यादा बड़ी होते जा रही है। आजकल लोगों को पिक्चरों में सिर्फ मसाला और ग्लैमर नहीं चाहिए होता है। आजकल लोग पिक्चरों में ज्यादातर देखते हैं direction, cinematography, screen play, dialogues और ऐसी कई चीजें, और ये चीजें ही डिसाइड करती हैं पिक्चर कितनी अच्छी है और कितनी बुरी है। और इस साल बॉलीवुड में ऐसा करके ही दिखा दिया, जैसे कि हम सभी ने देखा बड़े बजट की फिल्में जैसे कि रेस थ्री और थग्स ऑफ हिंदुस्तान जैसी पिक्चरों ने इस साल बॉलीवुड में कमर्शियली इतना अच्छा नहीं किया जितना इस साल की छोटे बजट वाली फिल्में जैसे कि राजी सुपर हिट हो गई बॉक्स ऑफिस पर और 100 करोड़ का बजट कमा लिया। इस छोटे बजट की फिल्मों में ज्यादा बड़े एक्टर्स नहीं थे, पर फिर भी इन फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर अलग ही कमाल करके दिखा दिया। इन छोटे बजट की फिल्मों के पास ना ही कोई बढ़िया लोकेशन या ज्यादा पैसे थे, पर फिर भी इन फिल्मों ने ये सब कारणों के बावजूद बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ क्रॉस कर दिया है और सभी दर्शकों के दिलों में एक अलग ही बेहतरीन जगह बना दी और सुपर डुपर हिट हो गई। तो चलिए मैं आप लोगों का ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करती हूँ और इस वीडियो में आप लोगों को बताती हूँ इस साल की कुछ ऐसी फिल्में जो छोटे बजट के होने के बावजूद इस साल 100 करोड़ का बजट क्रॉस कर चुकी हैं। तो शुरुआत करते हैं स्त्री पिक्चर से। स्त्री फिल्म को डायरेक्ट किया है अमर कौशिक ने और इस फिल्म में है राजकुमार राव, श्रद्धा कपूर, अपार शक्ति खुराना, फ्लोरा सैनी और पंकज त्रिपाठी जैसे कलाकार। और इस फिल्म में नोरा फतेही और कृति सेनन का एक एक आइटम सॉन्ग भी है। और तो और नोरा फतेही का आइटम सॉन्ग कमरिया गाना बहुत ही ज्यादा हिट हो गया था। स्त्री फिल्म एक हॉरर कॉमेडी जॉनर पे बनी हुई पिक्चर है और ऐसा जॉनर ज्यादा देखने नहीं मिलता, और जब ऐसे जॉनर में कोई पिक्चर हिट चली जाती है तो वो बहुत ही ज्यादा बड़ी बात हो जाती है। स्त्री फिल्म बनी थी कुछ कुल मिला के 24 करोड़ में और इतना कम बजट होने के बावजूद इस पिक्चर ने बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ का बजट कमाया है। स्त्री फिल्म यही साल 31 अगस्त को इंडिया में रिलीज हुई थी। तो इसी के साथ स्त्री पिक्चर हमारे लिस्ट में आ जाती है जो छोटे बजट के होने के बावजूद 100 करोड़ कमा लेती है। हमारी अगली पिक्चर है राजी। राजी पिक्चर यही साल 9 अप्रैल 2018 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है मेघना गुलजार ने और इसे प्रोड्यूस किया है करण जौहर और विनीत जैन ने। राजी फिल्म बनी है कुल मिला के 40 करोड़ के बजट में, पर आलिया भट्ट और विकी कौशल के बेहतरीन काम ने इस पिक्चर को 190 90 करोड़ का प्रॉफिट कमा के दिया है। राजी फिल्म का जॉनर स्पाई थ्रिलर है और खुद आलिया भट्ट और करण जौहर ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये फिल्म इतनी अच्छी करेगी बॉक्स ऑफिस पर। और फिर इसी तरह से ये फिल्म भी हमारे लिस्ट में आ जाती है जो छोटे बजट के होने के बावजूद 100 करोड़ कमा लेती है। हमारी अगली फिल्म है बधाई हो। ये साल आयुष्मान खुराना का साल कहलाया जाता है क्योंकि ये साल में आयुष्मान खुराना की दो फिल्में रिलीज हुई जो 100 करोड़ का बजट क्रॉस कर चुकी है। एक तो है अंधाधुन और दूसरी है बधाई हो। तो चलिए हम पहले बात करते हैं बधाई हो के बारे में। बधाई हो फिल्म एक कॉमेडी ड्रामा जॉनर पे बनी हुई पिक्चर है जिसे डायरेक्ट किया है अमित रविंद्रनाथ शर्मा ने और इस फिल्म में है आयुष्मान खुराना, नीना गुप्ता, गजराज राव, सुरेखा सिकरी और सानिया मल्होत्रा। ये फिल्म रिलीज हुई थी 18 अक्टूबर 2018 को और ये फिल्म बनी है कुल मिला के 29 करोड़ के बजट में और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पे कमाया है पूरे 220 करोड़। जी हाँ, और इसी के साथ ये फिल्म भी हमारे लिस्ट में आ जाती है जो छोटे बजट के होने के बावजूद बड़ा प्रॉफिट कमाती है। हमारी अगली पिक्चर है आयुष्मान खुराना की ही अंधाधुन। अंधाधुन रिलीज हुई थी 5 अक्टूबर 2018 को और ये film black comedy thriller genre पे बनी हुई है जिसे डायरेक्ट किया है श्रीराम राघवन ने। और इस फिल्म में आपको दिखेंगे आयुष्मान खुराना, तब्बू और राधिका आप्टे। इन तीनों ने ही बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और शायद इसी वजह से ये फिल्म का बजट 32 करोड़ होने के बावजूद इस फिल्म ने कमाया है बॉक्स ऑफिस पर 110 करोड़। तो यही थी हमारी छोटे बजट की फिल्म है जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर इस साल बहुत ही ज्यादा अच्छा किया है और 100 करोड़ का प्रॉफिट क्रॉस कर दिया। आगे बॉलीवुड की ऐसी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए फंडू कंटेंट को और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर कीजिए।